इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से जहां आर्सीपी सिंग को जेडियू का नया अध्यक्ष बना दिया गया है यह प्रस्ताव खुद सीम नितीश कुमार ने रखा था पटना में चल रहे दो दिवस्य कारेकारणी बैठक में यह फैसला लिया गया आर्सीपी सिंग की गिंती नितीश कुमार के सबसे खास नेताओं में होती है राश्चर कारेकारणी की बैठक में खुद नितीश कुमार ने भी कहा कि आर्सीपी सिंग संगटन का काम काफी पहले से देख रहे हैं वो संगठन में महा सचीव का पद भी संभाल रहे हैं और राजिसभा के सदस्य भी हैं लिहाजा उन्हें अध्यक्ष बनाने का प्रस्ताव है आर्सीपी सिंग पिछले दो टर्म से राजिसभा के सदस्य हैं वो पहली बार 2010 में राजिसभा गए थे और उसके बाद 2016 में फिर से उन्हें नितीश कुमार ने भेजा था नितीश कुमार और आर्सीपी सिंग की पहचान उनके रेल मंत्री के कार्याले से है जब वो उनकी नीजी सचीव थे और उसके बाद जब नितीश कुमार मुख्य मंत्री बने तो वो पांच वर्षों तक उनके प्रधान सचीव रहे आपको बता दें कि इस बीच राजनीतिक जानकारों का मानना है कि हाल ही में संपन हुए बिहार विधान सबाच चनाओ में जद्यू के निराशा जनक प्रधर्शन के बाद से ही कयास लगने शुरू हो गए थे कि आने वाले कुछ दिनों में पार्टी के अंदर बड़ा उल का लगा जहां जद्यू के साथ में से शह विदायक भाजपा में शामिल हो गए ऐसी ही बड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे नेशन यूज